मेडम हीरा ग्रूप कंपनी में पिछले कुछ मेहनों से जिस तरह की प्राब्लम चल रही है उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? और प्राब्लम्स तो नार्मल छोटे मूटे प्राब्लम्स हैं और हिंदुस्तान में कुछ GST के रूल्स चेंज होने की वज़ा से कुछ बैंकिंग के ट्रैंसफर में लिमिट्स में चेंजे साने की वज़ा से और काफी चीजों की वज़ा से थोड़े बहुत जो है चोटे मूटे प्राब्लम्स हुए है और जो क्रियेट किये जा रहे ही वो प्राब्लम्स नहीं है जो रियल प्राब्लम है वो चोटे मूटे मिल जाएंगे इस पर क्या अपडेट है और अलहमदोलिल्ला मैंने तीन महीने पहले जो है कस्टमर को एक मेसेश दिया था कि जो मंतली जो डिकलरेशन था अब वो त्री मंच में एक बार हमारा ट्रेडिंग डिकलरेशन होगा अफ्टर ट्रेडिंग डिकलरेशन भी हुआ और अल्ला का फजल है सारे लोगों को जो है उनके ट्रैंसफर जा रहे ही ट्रैंसफर लिमिट के जितनी हैशिय यह है उतना इससे जा रहे हैं मगर बहुत जल्द सब को भी इंशालला मिल जाएगा सोशल मीडिया पर आपके वाकंपनी के खिलाप जिस तरह की अववाएं फैला ही जा रही है इन सब के पीछे क्या मकसद है क्या आप इन सब के पीछे किसी राजिनितिक पार्टी का हाथ बताना चाहे रही है सोशल मीडिया पर जितने भी जो चीज़े आ रही है जाहर से बात है कि सोशियल मीडिया पर कोई रोक नहीं है जो चाहे जो लोग जो कुछ भी चाहे कर लेंगे मगर खासकर से आप सब जानते भी हैं और देखते भी हैं और पूरे हिंदुस्तान में किसी को भी फिकर नहीं है जो M.A.M. के लीडर्स को बहुत बड़ी फिकर है हीरा ग्रूप की क्योंके उनके खिलाफ मुखदमें कोट में दर्ज हुए हैं उनके खिलाफ मुखदमें जो रिजिस्टर हुए ही उसके वो एविडेंस जमा करने की कोशिश कर रहे ही और कुछ नहीं कोट को एविडेंस बताने के लिए कोट को एविडेंस जमा करने की कोशिश की जा रहे है मगर वो कोशिश में और फस्ते ही जाएंगे क्योंके कोट को पता है कि केस कप का है केस किस वक्त में किया गया है एविडेंस कप जमा कर रहे ही तो इसलिए सीधी सी बात है लोग सब इस बात को समझ रहे ही मेडम कोट में आपने M.I.M. लीडर शहबास खान के खिलाफ डेफामेशन सूट दायर किया था जिस पर मानी नियालाई दौरा बंदिश लगाए जाने के बावजूद भी वह बाज नहीं आ रहा उस पर आपकी अगली पृतिकरिया क्या होगी देखिए कोट में मैंने केस किया था और उसके ओपर मानहानी का केस मैंने डाला था और डालने के बाद में जो है कोट ने इंटरीम आडर दिया के वो हमारे खिलाफ कोई भी प्रापगंडे सोशियल मीडिया पर नहीं कर सकते उसके बाद आप कोट ने उस आडर को जब तक के केस चलता रहेगा वो कुछ नहीं कहेंगे इस तरह का कोट का आडर हो गया है मगर इस बात के लिए मेरा एक ही जवाब है के जो लोग पड़े लिखे हैं कोट आफ कंटम्ट इंडिया में क्या है उन सब को भी पता है हर मुझरिम बस तकता है मगर जो Kote of Contempt इंडिया का कितना भी बड़ा लीडर क्यों न हो कितना भी बड़ा आफिसर्स क्यों न हो कोई भी क्यों न हो क्योंकि इंडिया के खानून से बड़ा आगे वो कुछ भी नहीं है मगर खानून उसको बहुत जल्द सबख सिकाएगा जो कोट आफ कंटम्ट करते ही वो एक दिन सलाखों के पीचे जरूर रहेंगे वो सब को नजर आएगा जैसा की सोशल मीडिया पर लगातार मैसिज वाइरल करके मेंबर्स को हीरा ग्रोप के सेंटरल आफिस पर विरोध परदर्शन के लिए बुलाए जा रहा है तो आपको क्या लगता है कि इसके पीछे किस का हाथ है और इस पर मेंबर्स का क्या रियक्शन है मिंबर का रियाक्षन तो जो है वो होगा क्योंकि कुछ लोग थोड़ा हिम्मत वाले होते हैं कुछ लोग थोड़ा डरने वाले होते हैं मगर किसका हाथ क्या है ये तो सीधी से बात है कि एमायम के लीडर का हाथ है और ये मयम का हाथ है जो फीचे से सब कुछ जो है चाल चल कर करवा रहे ही और ब्लाक मेलरों का हाथ है जिसके अंदर डिमैंडिंग ब्लाक मेलिंग सब कुछ भी है तो बस उन्हीं का हाथ है और कुछ भी नहीं है पिछले दिनों सरकारी डिपार्डमेंट जिसमें ED, IT के अधिकारी जाज के लिए हीरा ग्रूप के आफिस आए और उसमें जाज भी उन्होंने की तो इस पर क्या बात निकल कर सामने आई जो भी सरकारी अधिकारी है मैं उनकी रेक्सपेट करती हूँ और जो भी डिपार्मेंट आते हैं, जो मुझे कोशन करते हैं, मैं उसको फेस करती हूँ और जो भी उनके रिक्वार्मेनट होते हूँ, वो मैं प्रोवाइट करती हूँ सरकारी अधिकारी आना और इन्वेश्टेगेशन करना कुछ पूछना ये उनकी जिम्मेदारी है आस तक हमारे खिलाफ कोई भी चीज फुरूफ नहीं है ना होगी इन्शाला मैडम जैसा कि एक आप महिला होते हुए भी इतने बड़े बिजनिस को समाल रही है और देश वे देश में अपना बिजनिस को फैला रही है इसमें क्या क्या दुश्वारियां सामने आती है दुश्वारियां क्या है बहुत सारी आती है इसमें ब्लाक मैलर्स बहुत जियादा होते है और मैं एक औरत हूं करके मुझे डामेज करने के लिए औरत क्या कर लेगी इस तरह के सूच होती है सब के अंदर वैसे भी लोग काफी सताते हैं बहुत सारी चीज़ें आती हैं दुश्वारियां मगर दुश्वारियों को फेस करके करना ही एक काम होता है और मैं इसी तरह से अल्ला पे पूरा भरोसा रखके दुश्वारियों को फेस करती हुई काम करती हूं और मैं हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करती हूं मुझे किसी को नीचे गिराने के लिए काम नहीं करना है इस पर बार बार आपको मीडिया के सामने आकर अपनी सफाई दैनी पढ़ती है आज आप इस पर क्या कहना चाहेंगी मैं तो यही कहूंगी कि अब जो लोग मुझे हमेशा भागना का सूच रहे ही वो तो दस साल बीस साल से बोल ही रहे ही कि भाग जायेगी भाग जायेगी भाग जायेगी मैं तो कि अब्लब अपना पयारा वतन अपना हिंदुस्तान चोड पर कहीं नहीं भागूँगी जो भी मस्छे मसाइल आएंगे मैं यहां पे ही रहे कर हल करूँगी कोशिश करूँगी ये सब जूटी अफ़ाएं हैं वो सिर्फ ये एक लीडर बोलता फिरता है भाग जाएगी और कोई इंडिया में मुझे नहीं बोल सकते क्योंकि मैं भागने वालों में से नहीं आखिर में अपने मेंबर्स को क्या मेंसेज देना चाहेंगी मैं बस मैं मेरे मेंबर्स को यही मिसेज देना चाहूंगी कि जो कमपणी में सालों से आये थे और सालों से हमारे साथ जुड़े हैं सालों से उनके घर के मसाईल उनके रोजी के मसाईल पूरे के पूरे अल्ला के फजल करम से हल होते चले जाते थे जो member company के policy के साथ है company भी उनके साथ है अब जो members कुछ radioids seeter हों के साथ कुछ इसके साथ वो जा कर complaint, बहिकाने में आके complaint करने में जो जा रहे ही complaint करने को हम मना नहीं करते क्योंकि हर किसी का अधिकार है कि जब उनको तकलीफ हो तो वो complaint करे मगर अब company की legal team ने ये decision ले लिया है के जो भी इस तरहा के fake complaints कराते हैं वगयरा सब उनको हम court में proof करा के payment करेंगे court में पहले proof कराएंगे court में case चलेगा और case चलने के बाद payment होगा चाहे 5 साल लगे चाहे 10 साल लगे क्यों कि हम को भी बताना है कि हमने कोट में कि हम कोई धोके बाज नहीं है ना हम कोई चीटिंग किये हैं ना हमने किसी के साथ धोका किया है हमने उनको उल्ठा पैसे कमा के दिये हैं और हमने एक को दो उतना कमा के दिये हैं तो फिर हम कैसे चीटर हुए वह हम कोट को बता के उनके पैसे कोट में ही वापिस किये बस मैं सारे मेंबर्स को यही यह करूंगी कि आसानिक के साथ पीस के साथ सब लोग भी रहेंगे तो इन्शालला सब को पॉलसी के हिसाब से उनके जो पेमेंट्स हैं उनके सारी चीज़े हैं उनको मिलते रहेंगे नहीं इन उनके लोगों के बहकावे में आकर बार बार आकर हमको परेशान करने के लिए जो कोशिश करते ही अब हमारी लीगल टीम का ये फैसला है कि कितने भी लोग आओ कोई बात नहीं है अब उनका पेमेंट उनका पैसा जो है कोट में ही उनको मिलेगा H News में अपना कीमती टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया